नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे हिंदी में प्रियुक्त होने वाला एक चिन जिसका नाम है विस्म्यादी बोधक चिन विस्म्यादी बोधक चिन को इंग्लिस में कहा जाता है अक्सक्लामिट्री मार्क अक्सक्लामेट्री माक्स कहा जाता है इसको किस प्रकार लिखते हैं हम एक डंडा उसके नीचे बिंदी मतलब इस प्रकार हमें से लिखते हैं एक डंडा उसके नीचे बिंदी इस तरह के चिन्न को हम कहते हैं बिसमयादी बोदक चिन्न कहते हैं हम देखते हैं जब वाक्य के अंतरगत विस्मय आश्चर शोक हर्ष विशाद अर्था दुख इच्छा आश्चर भय आदी के भौव आते हैं तब विस्मय आदी बोरक चिन्हों का प्रियोग किया जाता है जब वादके के अंतर का दोस्तो जब हमें वादके में विस्मय, शोक, हर्ष, दुख, इच्छ, आश्यर, भै, आदी का भाव ग्यात होता है वहाँ पर हम इस वाले चिन को लगाते हैं इसको क्या बोलते हैं विस्मय, बोदक, चिन या फिर अक्सक्लामेटरी मार्क कहते हैं अंग्रेजी में उधान देखते हैं अरे यह क्या हो गया शाबाश तुमने बहुत अच्छा कारे किया तो देखिए अरे के बाद क्या लग रहा है विस्मय, बोदक का चिन साबाश में क्या लग रहा है वह कितना सुंदर द्रश्य है देखिए वह मलब यह लड़की बोल रही है वह कितना तो यह क्या और यह विसमे रहा एंदर दरशे को देखकर आश्य चकित हो रही है तो आश्य जब चकित होते हैं दुख में शोक में तब कॉमी सा चिन लगता है बिसमैदी बोदक चिन लगता है मतलब यह वाला हाई मेरा सूट के शोरी हो गया तो यहाँ पर क्या लगेगा विसमयदी बोदक्चिन कितना सुंदर बच्चा है तो यहाँ पर भी क्या हो रहा आश्र कितना सुंदर बच्चा है तो यहाँ पर क्या लग रहा है विसमयदी बोदक्चिन लग रहा है तो ऐसे चिन्धों पर जैसे कि हे राम, हे अल्ला, हे मालिक, हे युवाओं, हे नवियुकों वहाँ पर आप इस परकार का चिन्ध लगा कर आया करिए हे इश्वर, धन्यवाद